रमजान में करें लॉकडाउन का पालन मुसलिम समाच का रमजान का त्योहार 25 तारिक से शुरू हो रहा है इसको अमन, चैन और भाई चारे से छेतर में मनाने के लिए सितार गंज पुलिस द्वारा कोतवाली में गड़मान ने व्यक्तियों और प्रशासनिक अधिकारियों की मीटिंग रखी गई जिसमें कोरोना वाइरस महामारी के चलते इस बार इस त्योहार को घरों में ही रह मनाने का आग रह पुलिस प्रशासन द्वारा किया गया मीटिंग में मौजूद सियो सुर्जीत कुमार ने लोगों से कहा कि कोरोना महामारी ने देश विदेश में विक्राल रूप धानर कर रखा है और इसका अभी तो कोई इलाज नहीं घोजा जा सका है जिसके चलते सभी जगे लॉगडाउन लगा हुआ है जिसमें लोगों को घरों से बाहर ना निकलने को कहा जा रहा है रमजान के त्योहार 25 मई से शुरू हो रहे हैं इस बार रमजान पर लोगों से घरों में ही रहकर मनाने को कहा जा रहा है ताकि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन हो सके और लोग त्योहार भी मना सके सुरजीत कुमार सी ओ सितार गंज अपने जवार को मनाते हैं वह सम्बन में अधिशन रिदेश हुए थे कि इस तरह पूर में बताया गया है कि लोग स्केटल के इसकमान ना हो और सभी लोग अपने दोरों में सोशल डिस्टेंस बनाते हुए अपने जवार को मनाएं पूए मस्जिदों में साहुई अधिया है और समी में आश्राशन दी है कि मस्टपा नहीं है